त्योहारों के समय बाजार में भीड़ बढ़ जाती है, जिसके चलते आपराधिक गतिविधियां जैसे चोरी, स्नैचिंग, पॉकेट मारना जैसी वारदातों को अंजाम देने वाले बदमाश भी सक्रिय हो जाते हैं। इसको देखते हुए वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक रुचिवर्धन मिश्र द्वारा इस तरह की आपराधिक गतिविधियों पर नजर रखने के लिए निर्देशित किया गया है। इसी के चलते पाटनीपुरा पुलिस ने पॉकेट मारने के मामले में कुछ बदमाशों को गिरफ्तार किया है। विगत दिनों पाटनीपुरा चौराहे पर अज्ञात बदमाशों द्वारा दो व्यक्तियों के मोबाइल चुरा लिए गए थे। उक्त मामले की शिकायत एमआईजी थाने में दर्ज की गई। इस मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने सोमेन और मकराना नामक दो बदमाशों को गिरफ्तार किया है, जिनसे पूछताछ के दौरान अन्य तीन बदमाशों के नामों का खुलासा हुआ, जिनकी निशानदेही पर पुलिस ने इन तीनों को भी गिरफ्तार किया, जिनके नाम जलमा पवार, पिंटू सोलंकी और रामकृष्ण पवार बताए जा रहे हैं। पकड़े गए आरोपियों के पास से दो मोबाइल जब्त किए गए हैं। इन बदमाशों को पकड़ने की इस पूरी कार्रवाई में उपनिरीक्षक नितिन पटेल, उपनिरीक्षक मनीष लाहौरिया, उपनिरीक्षक रामकुमार कोरी, सहायक उपनिरीक्षक रणसिंह चौहान और अन्य पुलिस जवानों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है।